आसलामलीगव एफ़ीव और वेल्गम टू एट आट ओध अंगी इस तरह के जुम्रे होते हैं जिसमें हम बोलते हैं कि जो भी हो यह कुछ भी हो जाए जैसे ये sentence है कि जो भी हो कभी हार मत मानो या कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें कभी नहीं चोड़ूँगा या कुछ भी हो जाए हमें ये काम आज खतम करना है इस तरहां के जो sentences होते हैं उसके लिए जो हम structure यूज़ करते हैं वो है come what may अब इसको sentences में देखते हैं जैसे कि अगर आप आपने ये कहना हो कि जो भी हो कभी हार मत मानो तो आप कहेंगे come what may never give up come what may never give up आचे ये जो come what may है यहाँ इसको सटार्ट में भी यूज कर सकती है और sentence के n पे बी कर सकती है जासे के अब तो start में लिखा हो ना कि come what may never give up आप यह भी कह सकते हैं कि never give up come what may कि कभी हार मत मानो जो भी हो जाए ठीक है तो इसको start में भी कर सकते हैं and पर भी कर सकते हैं जा हमारा अगला जो sentence है वो है कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूँगा कुछ भी हो जाए ठीक है आप जासे अगला sentence है कुछ भी हो जाए हमें ये काम आज खतम करना है तो इसको आप कहेंगे come what may we must finish this work today come what may we must finish this work today या आप बोल सकते हैं कि we must finish this work today come what may ठीक है जासे अगला sentence है कुछ भी हो जाए हमेशा सच बोलो इसको आप कहेंगे always speak the truth convert में यह convert में always speak the truth ठीक है आगे आगे आप कहेंगे कुछ भी हो जए मैं यहां से नहीं जाओंगा इसको आप English में बोलेंगे convert में I will never leave from here I will never leave from here देखें अब भी तो मैंने पूरा sentence लिखें न I will never leave from here कि मैं यहां से कभी नहीं जाओंगा यहां से नहीं जाओंगा ठीक है इसको जब आप spoken English में बोल रहते हैं conversation के दुरान बोल रहते हैं इतना कहना भी होता है I will not leave ठीक है I will not leave कि मैं नहीं जाओंगा नहीं जाओंगा मतलब यही होता है कि यहां से नहीं जाओगा ठीक है तो अगर आपको यह लेसन पसंद है तो काइड़ी मेरे इस लेसन को शेर किजिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए इस यो नेक्स लेसन अलाफेस